सभी को मेरा नमस्कार। आज हम happiness DAY3, HAPPINESS UTSAV का DAY3 mindful, mindfulness of thoughts, जो कि ग्रेड सिक्स क्लास सिक्स की हैंडबुक में पेज नंबर सेवेंटी पर गिवन है। आज थर्टीन्थ जुलाई को, अब थर्टीन जुलाई को हम सब करने वाले हैं ये एक्टिविटी जो माइंडफुलनेस का एक टाइप है, माइंडफुल थॉट्स। पहले दिन हमने किया था माइंडफुल जार, सेकेंड डे हम लोगों ने किया है डे टू ट्वेल्थ जुलाई को माइंडफुल लिसनिंग। आज आप थर्टीन जुलाई के लिए करने वाले हैं डे थ्री को mindfulness of thoughts, यानी कि हम अपने विचारों पर माइंडफुलनेस करेंगे, माइंडफुलनेस की एक्टिविटी अप्लाई करेंगे। तो देखिए स्टेप्स, सबसे पहले तीन से पाँच मिनट का माइंडफुल ब्रीदिंग किया जाएगा। बच्चे शुरुआत में माइंडफुल ब्रीदिंग करेंगे तीन से पाँच मिनट के लिए। उसके बाद शिक्षक विद्यार्थियों को कहें कि अब वे mindfulness of thoughts का अभ्यास करेंगे। तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि mindfulness of thoughts अपने विचारों पर आज ध्यान देने की प्रक्रिया है। माइंडफुलनेस है ध्यान देना, तो आज हम विचारों पर ध्यान देंगे। इसके द्वारा वे अपने विचारों पर ध्यान लेकर जाएँगे। इस अभ्यास को करने के लिए अब सभी विद्यार्थी शांत भाव से एक आरामदायक स्थिति में बैठ जाएँगे। अब अपने हाथों को अपनी टांगों पर रखेंगे और दो से तीन लंबी साँसें लेंगे। अपनी आँखें बंद कर कर सहजता से अपनी आँखें बंद करेंगे और दो से तीन लंबी साँसें लेंगे। जो बच्चे असहज महसूस करेंगे तो वो बच्चे नीचे की ओर अपने पैरों को देख सकते हैं, अगर वह आँखें बंद करने में मुश्किल फील करते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम लगती है तो। उसके बाद देखिए बेटा, आप देखिएगा शिक्षक विद्यार्थियों को कहें कि इस अभ्यास में वे अपना ध्यान विचारों की ओर लेके जाएं। हम, हम टीचर्स को ध्यान देना है कि बच्चों को इंस्ट्रक्ट करते हुए ये कहें कि आप ध्यान विचारों की तरफ लेकर जाएंगे, लेकिन हमें अपने विचारों में आने वाले देखना है कि क्या ये विचार आने वाले कल के बारे में है या जो कल जा चुका है, बीते हुए कल के बारे में है, और या फिर हो सकता है कि ये विचार उनके साथ हुई किसी घटना के बारे में कोई संबंध रखते हों। तो एक मिनट तक बच्चे इसी पर विचार करेंगे, माइंडफुलनेस एक्टिविटी में अपने विचारों पर ही ध्यान देंगे। उसके बाद शिक्षक विद्यार्थियों को कहे कि अब जो भी विचार आ रहे हैं इन विचारों को आने और जाने दें। विचारों पर किसी भी प्रकार की पाबंदी ना लगाएं। आप ऐसा ना सोचें कि मुझे ये नहीं सोचना, ये अच्छी बात है, ये अच्छा विचार है, ये बुरा विचार है। हमें उसके अच्छा और बुराई का कोई आंकलन करने की कोशिश नहीं करनी है। अगर किसी विचार को अच्छा या बुरा आंकने का मन भी करे तो इस विचार, इस बारे में सजग हो जाएं, एकदम से अपने आप को वापस विचारों पर ध्यान रखें, लेकिन उसे अच्छा या बुरा की कैटेगरी में उसको अलग-अलग ना बांटें कि ये अच्छा विचार है, ये बुरा विचार है। जो विचार आ रहे हैं उन्हें बहाव, पानी की बहाव की तरह, हवा जैसे बहती हुई हवा होती है, उसे आने और जाने दें।
शिक्षक विद्यार्थियों को कहे कि जैसे सांस अंदर बाहर आ जा रही है, उसी प्रकार विचार भी आ जा रहे हैं। विचारों के आवागमन को देखने का प्रयास करें, उन्हें रोकें नहीं। जैसे हमारी साँसें आ रही हैं अपने आप अपने आप जा रही हैं, तो ऐसे ही हम अपनी जैसे सांसों पर ध्यान देते हैं, माइंडफुल ब्रीदिंग में अपनी सांसों के आने और जाने पर ध्यान देते हैं, लेकिन हम उनके आने और जाने पर रोक नहीं लगाते। ऐसी आप विचारों पर कोई रोक ना लगाएँ। एक मिनट तक इसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाएँ। शिक्षक विद्यार्थियों को कहे कि जब भी उनके लग, उन्हें लगे कि विचारों में वह उलझ गए हैं तो वो वापस कोशिश करें कि उनका ध्यान कहाँ है और सहजतापूर्वक अपना ध्यान अपने विचारों के आने और जाने की प्रक्रिया पर ले आएँ। शिक्षक विद्यार्थियों को कहे कि अब वे अपना ध्यान धीरे धीरे अपने बैठने की स्थिति, जब आपने एक मिनट पहले ही लगाया, फिर उसके बाद पहले देखा कि विचार आपके पास्ट के हैं, बीते हुए कल के हैं या आने वाले कल के हैं, या विचार अच्छे या बुरे हैं, आप इसके बारे में नहीं सोचेंगे। फिर एक मिनट आपने लगाया कि आसानी से विचार आ रहे हैं और जा रहे हैं, अगर आप कहीं और उलझ गए तो आप वापस अपनी उसी स्थिति में आएंगे और अपने विचारों को आने और जाने देंगे। इसके बाद लास्ट में बच्चे अपनी बैठने की स्थिति में वापस आएंगे और सजग हो जाएंगे अपने वातावरण के प्रति और धीरे धीरे अपनी आंखों को सहजता, जैसी वो सहजता महसूस करें, उन्हें अच्छा लगे, अपनी आंखों को धीरे धीरे खोल दें। चार से बच्चे पांच बच्चों का हमें समूह बनाना है जिसमें वो आपस में हमारे जो प्रस्तावित प्रश्न दिए गए हैं, देखिए ये प्रश्न दिए गए हैं जो ब्लैक बोर्ड पे लिख दीजिए। ब्लैक बोर्ड पे लिखने के बाद ये प्रश्न सभी बच्चों को दिखाई देंगे, तो सभी बच्चे इन प्रश्नों को रेफ़र कर पाएंगे, उन्हें अलग से लिखना नहीं पड़ेगा। वो अपनी डायरी में, हैप्पीनेस डायरी में बाद में नोट कर लेंगे, लेकिन पहले हमें ब्लैक बोर्ड पे ये प्रश्न लिख देने हैं। यह अभ्यास आसान था या कठिन और क्यों? तो उन्हें कैसा लगा ये जो उन्होंने एक्सरसाइज की है, ये एक्टिविटी अभ्यास किया है, क्या वो आसान था या कठिन था? बच्चे अपना रिफ्लेक्शन देंगे, अपना अनुभव साझा करेंगे। गतिविधि करते वक्त आपके मन में क्या विचार आ रहे थे साझा करें। जब वो ये mindfulness thoughts mindfulness of thoughts activity कर रहे थे तो क्या उनके मन में विचार आ रहे थे? क्या वो विचार बीते हुए कल या आने वाले कल से संबंधित थे? क्या आपने अपने विचारों में कभी ऐसा हुआ कि आप उनमें उलझ कर रह गए? यदि हाँ, तो आप मिट्टी वाले जार की तरह महसूस कर रहे थे? क्या ऐसा लग रहा था कि जैसे मिट्टी वाले जार की तरह बिल्कुल वो मिट्टी जैसे पानी में घुल जाती है तो आपको कुछ दूसरी ओर दिखाई नहीं देता? क्या आप आपके मन में एक ही विचार था या अलग अलग विचार आ रहे थे? इस पर बच्चे बात करेंगे और उसके बाद अपनी हैप्पीनेस डायरी में अपना रिफ्लेक्शन लिखेंगे। आपका नेक्स्ट स्टेप होगा कि बच्चों को यह गतिविधि कम से कम पांच लोगों को अपने घर में जाके करवानी है, जिसमें मम्मी पापा, भाई बहन, दोस्त, चाचा चाची, दादा दादी कोई भी हो सकते हैं। कम से कम पांच लोगों को बच्चे ये एक्टिविटी करवाएंगे। अनुभव उनका नोट डाउन भी कर सकते हैं बच्चे अपनी रिफ्लेक्शन डायरी में, नहीं तो उनको उनका नाम ज़रूर लिखना है कि उन्होंने किस किस को ये एक्टिविटी कराई और उनका अनुभव क्या है, एक से दो लाइनों में लिख सकते हैं।
देखिए, हैप्पीनेस डायरी बनाना मैंडेटरी है, ज़रूरी है सभी बच्चों के लिए, ताकि वो बाद में भी उसको रेफ़र कर सकें। तो हैप्पीनेस डायरी में क्या यह गतिविधि आपको करने में आसान लगी या कठिन, अपने विचारों को चित्र या कविता के माध्यम से दिखाएं। तो बच्चों को बताना है कि उनको ये एक्टिविटी कैसी लगी, और दूसरा वो उसको या तो चित्र बनाकर या कविता के माध्यम से दर्शा सकते हैं। और बच्चों को घर जाकर एक एक्सरसाइज जो हमें पहले ही बताई है कि बच्चों को पाँच, कम से कम पाँच लोगों के साथ इसे करना है और इसके बाद उनका अनुभव लेना है कि यह अभ्यास उनके लिए कैसा था, आसान था या कठिन था, और गतिविधि करते वक्त आपके मन में क्या विचार आ रहे थे, ये साझा करना है उनको अपने बड़ों के साथ, अपने भाई बहन के साथ, जिनके साथ वो ये एक्टिविटी घर जाकर करेंगे। तो आशा करती हूँ कि आपकी एक्टिविटी बहुत अच्छे से होगी क्लास में और आप इंजॉय करेंगे, बच्चे इससे बहुत कुछ सीखेंगे और उनके व्यक्तित्व में भी ये चीज़ें वो ढाल सकेंगे। आने वाले समय में वो अपने विचारों के प्रति सजग हो जाएंगे, वर्तमान में रहना सीखेंगे। हम अपने विचारों में अधिकतर या तो पास्ट में बीते हुए कल या आने वाले कल की चिंता कर रहे होते हैं, जिससे हम अपने वर्तमान को इंजॉय नहीं कर पाते हैं, उसकी महत्वता, महत्व को महसूस नहीं कर पाते हैं। हमें आज में जीना सीखना है, जिसके लिए mindfulness of thoughts बहुत एक बहुत ही उपयोगी गतिविधि है। इसका अभ्यास करने से बच्चे धीरे-धीरे अपने वर्तमान के लिए सजग हो जाएंगे। तो keep learning and enjoying, stay blessed and healthy and enjoy the activity of mindfulness of thoughts. Thank you, have a nice day.